सीधे लिए चलते हैं तालकटोरा स्टेडियम, जहाँ इस वक्त मंच पर Arun Jaitley बोल रहे हैं।
दौर में से हम गुजरे हैं, शायद इस दौर को आने वाली पीढ़ियाँ इतिहास के रूप में पढ़ा करेंगी। गांधी जी कहा करते थे कि बिना मूल्यों के, बिना धार्मिक मूल्यों के राजनीति अपने आप में व्यर्थ हो जाती है। कभी-कभी समाज में ऐसे अवसर आते हैं कि राजनीतिक क्षेत्र के बाहर के लोग वो भी प्रेरित पाते हैं अपने आप को कि अब समाज और राजनीति के लिए कुछ करना चाहिए। ये लोग हर चुनाव में हिस्सा नहीं लेते, दिन प्रतिदिन की राजनीति में हिस्सा नहीं लेते, लेकिन जब बहुत अधिक आवश्यकता और दबाव महसूस करते हैं परिवर्तन का, तो फिर वो मैदान में कूद जाते हैं। बहुत कम लोग ऐसे हुए हैं जो जीवन के कई पहलुओं में रुचि रखते हैं। मैंने गांधी जी का जिक्र किया, शायद उन जैसा व्यक्तित्व, वो लिखते भी थे, स्वास्थ्य पे भी लिखते थे, धर्म पे भी लिखते थे, राजनीति पे भी, अर्थशास्त्र पे भी, और फिर भी परिवर्तन के साथ साथ अपने आप को उन्होंने जोड़ लिया और इस देश का सबसे बड़ा परिवर्तन लाए। मैंने ऐसे बहुत महानुभाव देखे हैं, पर पहली बार जब स्वामी जी को देखा तो योग के साथ उनको जोड़ा गया, आयुर्वेद के साथ जोड़ा गया, कभी-कभी हम लोगों के साथ वो अर्थशास्त्र पे भी बहस करते हैं, उस पे भी ज्ञान देते हैं। और संघर्ष करने की आवश्यकता आई तो किसी राजनीतिक व्यक्ति से वो पीछे नहीं थे संघर्ष में।
ये एक महान परिवर्तन लाने में आपने योगदान दिया है। और ये पहला उदाहरण नहीं है। 1977 में उस परिवर्तन का नेतृत्व किया था जयप्रकाश नारायण जी ने, लेकिन सत्ता की राजनीति से अपने आप को बाहर रखा। स्वतंत्रता दिलाने के आंदोलन का गांधी जी ने नेतृत्व किया और सत्ता के ढांचे से अपने आप को बाहर रखा। ऐसे महान लोगों में से जो इस प्रकार का योगदान समाज के लिए करते हैं, मैं मानता हूं कि भारत स्वाभिमान के सभी कार्यकर्ता और स्वामी जी ने जो नेतृत्व दिया है, ये अपने आप में एक अद्भुत योगदान है इस महान परिवर्तन में जो आया हुआ है। और आपका नेतृत्व कि इतने लंबे अरसे तक सैकड़ों मुकदमे झेलते रहना, सब कुछ दाव पे लगा देना और संघर्ष करने की वो प्रकृति अपने आप में स्थापित करना कि महीनों महीने तक मैदान के अंदर रहना। और मैं जिससे सबसे प्रभावित हुआ कि कई बार हम संकोच करते हैं, जो संसदीय व्यवस्था के अंदर जिनकी ट्रेनिंग होती है, स्वामी जी ने खरा खरा सबको कहा और उसी भाषा ने इस देश के लाखों करोड़ों लोगों को प्रेरित किया एक इतने महान परिवर्तन के लिए। मैं अपनी ओर से और अपने सब साथियों की ओर से श्रद्धेय स्वामी जी का, आचार्य जी का और आप सबका हार्दिक अभिनंदन करता हूं। और विजयी होने के बाद, विजयी होने के बाद स्वामी जी कल जब वापस हरिद्वार जाएंगे तो वो भी अपने आप में एक बहुत खुशी का अवसर हम सब के लिए रहेगा। मैं एक बार फिर आपका अभिनंदन करते हुए आप सबको नतमस्तक होकर प्रणाम भी करता हूं और आप सब कार्यकर्ताओं को जो इस युद्ध में शामिल हुए, हृदय की गहराइयों से आप सबका बहुत बहुत आभार और विशेष रूप से स्वामी जी के प्रति विशेष श्रद्धा।
आदरणीय जेटली साहब को क्योंकि अभी जाना है इसलिए इन, इनको ज्यादा देर हम नहीं रोकेंगे। एक बार पूरे संगठन की ओर से इनका तहे दिल से बहुत बहुत अभिनंदन है। और इस पूरे सफर में वो हमारे हम सफर हैं और इतनी गहरी हमदर्दी, इतना गहरा अंतर से प्रेम, उनकी आत्मीयता, उनका एकत्व कि उन्होंने अपने आप को इसमें पूरा समाहित किया है इस परिवर्तन में। तो अभी क्योंकि एक बड़ी बैठक है उसमें उनको सम्मिलित होना, हमारे वैदिक जी भी आए हैं जो इस संघर्ष में हमारे साथ लगातार डटे हुए थे, एक बार उनका भी बहुत बहुत अभिनंदन है। आज लगता है वो आधे सन्यासी होकर के आ गए। और अभी एक बड़ी बैठक में जाना है जेटली साहब को, और उसके बाद क्योंकि वो बैठक अभी प्रारंभ ही हो रही है, फिर पाँच बजे के बाद आदरणीय राजनाथ जी, आदरणीय श्री अमित शाह जी और रामलाल जी भी आने वाले हैं। एक बार पुनः जेटली जी का पूरे संगठन की ओर से अभिनंदन है, इनके निष्कलंक बेदाग जीवन को और इनके अभूतपूर्व योगदान को।